Workplace safety. Dear students, आज जो हम बात करने वाले हैं वर्क प्लेस सेफ्टी के ऊपर बात करने वाले हैं। वर्क प्लेस सेफ्टी रूल क्या है, तमाम तरह की बातें आपके सामने आती हैं। आप जब ड्यूटी में होते हैं, आप जब ऑन साइट होते हैं, वर्क प्लेस पर होते हैं, तो किस तरह से सेफ्टी रूल को फॉलो किया जाए और बेस्ट प्रैक्टिस के लिए आपके लिए क्या सही रहेगा, आज मैं वह इंटरनेशनल बेस आपको बताने जा रहा हूं जिसे फॉलो करके यह मेरा दावा है कि आपसे कोई भी चूक नहीं होगी, कोई भी गलती नहीं होगी और यह बेस्ट प्रैक्टिस है सेफ्टी के लिए। अगर आप ऑन साइट हैं तब भी आपके लिए बेहतर साबित होगा। अगर किसी ड्यूटी में है, किसी पर्टिकुलर प्लेस पर हैं, तो वहां पर भी अगर ये रूल फॉलो करते हैं तो फिर आपको किसी भी तरह के दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। अब देखिए, वर्क प्लेस सेफ्टी का जो रूल है वो क्या है। अब रूल में तमाम अलग अलग देखो पॉलिसियां होती हैं, अलग अलग वर्क होता है, अलग अलग वर्क ऑफ नेचर होता है, उसके अकॉर्डिंग उनकी पॉलिसी भी बनाई जाती है। लेकिन मैं आज जो बात करने जा रहा हूं, चाहे पॉलिसी किसी भी तरह का हो, चाहे वर्क का नेचर कोई भी हो, किसी भी तरह का हो, अगर आपने इस सेफ्टी रूल को फॉलो किया आप साइट पर, तो निश्चित रूप से आप हर जगह अच्छी तरह से अपनी भूमिका को निभा पाएंगे, अच्छी तरह से आप अपना परफॉर्मेंस दे पाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो dear students and my dear friends, welcome back, this is doctor Ved. और आज जो मैं कहने जा रहा हूं, बताने जा रहा हूं, वह अब तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा, ये मेरी गारंटी है। अब देखो, इसके पहले अगर आप वास्तव में सेफ्टी को चाहते हैं, सेफ्टी रूल को फॉलो करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जब आप साइट पे हो तो किसी तरह की प्रॉब्लम ना हो, जब आप साइट पर हो तो किसी तरह की दिक्कत ना हो, कोई किसी वजह से काम ना रुके, कोई इंजरी ना हो, कोई चोट ना हो, कुछ मिस हैपनिंग ना हो, कोई कैजुअलिटी ना हो, अगर ये सब चीज चाहते हैं तो आपको इस रूल को मानना होगा और पूरी दुनिया इसी रूल को मानती है, फॉलो करती है। यह रूल बहुत इजी है, मैंने इसे बहुत ही शॉर्ट कर दिया है, आपको बिल्कुल कुछ ही सेकंड में याद आ जाएगा। आपको याद क्या रखना है, RSUTP क्या होगा, पहला रूल क्या कहता है RSUTP, दूसरा कहेगा RWMFO। ये दो वर्ड आपको याद रखना है। अगर ये दो वर्ड आप याद रखेंगे तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है और नहीं होगी, ये मेरी गारंटी है और दावा है कि आप कभी भी किसी भी तरह की गलती नहीं करेंगे और बेस्ट परफॉर्मेंस देंगे। अब जानने की कोशिश करेंगे कि RSUTP क्या है और RWMFO क्या है। अगर ये दो वर्ड्स हैं, ये दो वर्ड्स ऐसे हैं जो आपकी साइट सेफ्टी को, वर्क प्लेस सेफ्टी को, ये रूल है जो आपका, जो मैंने अभी ये बताया आपको RSUTP, ये क्या है, सेफ्टी रूल है।
RWMFO क्या है? ये एक सेफ्टी रूल है जो पूरी दुनिया में फॉलो किया जाता है, पूरी दुनिया में फॉलो किया जाता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। अगर अभी मैं एक एक करके एक्सप्लेन करूंगा, आपको बताऊंगा और गारंटी है कि आपको यह बहुत ही इजी वे में याद हो जाएगा। ठीक है, अब लेते हैं RSUTP क्या कहता है, इस चीज को समझने का कोशिश करेंगे। अगर हमने RSUTP और RWMFO को एक साथ फॉलो कर लिया तो समझ लेना कि आपका जो सेफ्टी रूल है वो परफेक्ट हो गया, यूनिक हो गया, वो कंप्लीट हो गया अकॉर्डिंग टू सेफ्टी। ठीक है, सेफ्टी के लिए वो एकदम परफेक्ट है, बिल्कुल कंप्लीट है, आपको उसमें एक बट कुछ करना ही नहीं है, राइट। अब एक एक करके जानने की कोशिश करेंगे कि अब ये RSUTP क्या है। तो RSUTP जो है यह एक एक लेटर ये अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को बताता है कि आपको क्या करना है। आर भी कुछ कहता है, S भी कहता है, यू कहता है, T कहता है और P कहता है। आर क्या कहता है? आर कहता है कि जितने भी आप एक्सपर्ट हो, आपको क्या करना है, वर्कर के साथ follow safety rule every one. जितने लोग हैं सबको पहला रूल ये मानना होगा कि आप फॉलो सेफ्टी रूल। Are कहता है कि सेफ्टी रूल को स्ट्रिक्टली मानो, इसमें कभी भी किसी भी तरह का चांस नहीं, कोई गुंजाइश नहीं। ठीक है, आर ने कह दिया। एस क्या कहता है सर? अब एस कहता है कि सेल्फ सेफ्टी, यानी आप खुद अपना सेफ्टी का ध्यान रखें और आसपास में हो रहे एक्टिविटीज पर भी नजर रखें और दूसरे को सेफ्टी पर भी नजर आप रखें काम के दौरान। ठीक है, तो आर ने कहा फॉलो सेफ्टी रूल सबके लिए, चाहे वह वर्कर हो, कॉन्ट्रैक्टर हो, एम्प्लॉय हो, मैनेजर हो, सबके लिए। और एस क्या कहता है? सेल्फ सेफ्टी, सबसे आपकी ये जिम्मेदारी होती है कि आप अपनी सेफ्टी का भी ख्याल रखें। अब देखिए यू क्या कहता है सर? You कहता है यूनिफॉर्म और ड्रेस, प्रॉपर यूनिफॉर्म होना चाहिए, प्रॉपर ड्रेस होना चाहिए, जो सेफ्टी के अकॉर्डिंग वहां पे तय किया गया है, वहां डिसाइड किया गया है। तो आर ने कहा कि सेफ्टी रूल को मानो, एस ने कहा कि सेल्फ सेफ्टी का ख्याल रखो, यू ने कहा कि अपने यूनिफॉर्म और अपने ड्रेस को क्या करो, ध्यान में रखो। अब बात करते हैं टी। टी क्या कहता है सर? टी कहता है टूल्स, यानी यूज ऑलवेज अप्रोप्रिएट टूल, यानी आपको हमेशा एक अच्छे और बेहतर तरीके के टूल का इस्तेमाल करना है। कभी भी जो सही नहीं हो या कुछ दिक्कत हो, इस तरह के टूल को आपको अवॉइड करना है। ठीक है, तो टी ने भी अपना रोल बता दिया। अब बात बारी आती है पी का। पी क्या कहता है कि प्रॉपर प्लेस फॉर टूल्स। अगर आपने काम कर लिया, आपने यूज कर लिया, टूल्स का यूज कर लिया, इलेक्ट्रॉनिक टूल्स का यूज कर लिया, कुछ भी यूज कर लिया, तो उसका जो प्रॉपर प्लेस है वहीं पर उस टूल्स को आप रखें, कहीं और ना रखें। तो RSUTP ने आपको कितने तरह की काम बताया? RSUTP ने आपको जो काम बताया वो काम बताया वह चार तरह का, पांच तरह का काम आपको बताया कि ये काम आपको करना है। पहला कहा कि फॉलो the safety rule, दूसरा कहा सेल्फ सेफ्टी, you ने कहा यूनिफॉर्म को देखो, और टी ने कहा टूल्स को, प्रॉपर टूल्स को यूज करो, और पी कहता है कि यूज करने के बाद उस टूल्स को प्रॉपर जगह पे रखो, प्रॉपर प्लेस पे रखो, राइट। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और यहां पे अब देखते हैं RWMFO क्या कहता है। तो ये रूल कहता है, यह सेफ्टी रूल कहता है, पांच ये सेफ्टी रूल है। ये कहता है कि RWMFO यानी पहला जो वर्ड इसका है, लेटर है, वो कहता है report unsafe zone, report unsafe condition, report unsafe place. अगर काम के दौरान आप काम कर रहे हैं, आप ड्यूटी कर रहे हैं, आप साइट पर हैं, अगर कोई भी इस तरह की गतिविधि आपको नजर आती है जिससे दुर्घटना होने की चांस है, एक्सीडेंट होने के चांसेज हैं, तो आप उस एक्टिविटीज की तुरंत रिपोर्ट करेंगे, इन्फॉर्म करेंगे अपने सीनियर को, ठीक है। तो आर कहता है। अब देखिए इसके बाद क्या कहता है, अब डब्ल्यू क्या कहता है, watch worker and their work. अब डब्ल्यू कहता है कि भाई देखो, जितने वर्कर काम कर रहे हैं, जितने एम्प्लॉई काम कर रहे हैं, तो आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज बनती है, आपकी ये जिम्मेदारी बनती है। आप देखो एक चीज आप भुला नहीं सकते, you are a safety officer, you are a health safety officer, you are a fire safety officer, you are a food safety officer. So always remember you are a responsible and you are a accountable, both also, दोनों ही आप हैं, आप इसे इग्नोर नहीं कर सकते। तो डब्ल्यू कहता है कि watch worker and their work, यानी जो लोग भी काम कर रहे हैं आपको क्या करना है, उनको वॉच करना है और उनका काम किस तरीके से चल रहा है उस पर भी आपको नजर रखनी होगी, अगर आप चाहते हैं कि किसी तरह की इंजरी ना हो, किसी तरह का कोई दिक्कत ना हो। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब एम क्या कहता है सर? एम कहता है कि प्लीज हमेशा अवॉइड कीजिए किस चीज को, ड्रग और अल्कोहल को। काम के दौरान आप ड्रग और अल्कोहल का यूज नहीं करेंगे। ड्रग हो गया यानी दवाइयां हो गई, नशीली दवाइयां हो गई, गांजा, भांग, शराब, ये सारी चीजें हो गई, इनको कभी भी यूज नहीं करना है। जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी होती है, नौकरी से निकाला जा सकता है आपको, इस बात का ख्याल जरूर रखें, ठीक है। अब मैं आता हूं नेक्स्ट पॉइंट पे आता हूं। अगला है, कहता है एफ यानी फर्स्ट एड विद एक्सपर्ट। आप जहां भी काम करते हैं तो वहां पे फर्स्ट एड की पूरी सुविधा भी होनी चाहिए। ये रूल है, सेफ्टी रूल में ये भी इन्वॉल्व है, फर्स्ट एड होना चाहिए। और कब कैसे होना चाहिए, विद एक्सपर्ट, यानी आपकी साइट पर फर्स्ट एडर का होना, जो फर्स्ट एड के बारे में जानकारी रखता हो उसका होना जरूरी है। और अब तो कंपनियों ने रूल बना दिया कि एक सेफ्टी ऑफिसर को फर्स्ट एडर भी होना जरूरी है।
ठीक है, तो हमने आर को देखा, आर ने कहा कि रिपोर्ट अनसेफ जोन, डब्ल्यू ने कहा watch worker and their work, M ने कहा misuse, stop misuse drug and alcohol, और एफ ने कहा फर्स्ट एड विथ एक्सपर्ट, यानी फर्स्ट एड होना चाहिए, एक्सपर्ट के साथ होना चाहिए। अब बात बारी आती है, लास्ट ऑप्शन हमारा है ओ, it means observation. जितनी भी चीजें चल रही हैं साइट में, आपकी नजरों में जो चीज आती हैं उसमें सबसे ज्यादा मायने रखता है ऑब्जर्वेशन और रिव्यू। ये सारी चीजें अगर आपने निभाया, आपने पालन किया, आपने फॉलो किया, यह दावा है कि आपसे कोई भूल नहीं होगी, आपसे कोई चूक नहीं होगा, आपसे कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो फिर आपको याद क्या रखना है, आपको बस यही दो वर्ड आपको याद रखना है। वह है क्या, दो वर्ड बहुत ही इजी है, I hope कि आप समझ पाएंगे। RSUTP और RWMFO याद रखिए, और एक एक वर्ड को मैंने आपको समझा दिया, आप इसे देख सकते हैं, आप इसे जान सकते हैं। I hope dear student इस चीज को, यह चीज, ये safety rules और ये कंडीशंस आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होगा। इसी के साथ हम इजाजत चाहेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम पुनः हाजिर होंगे। तब तक के लिए wish you all the best, thank you for watching, thank you for learning.